अतीकुर रहमान साहब, मुझे एक बात बताइए, ओवैसी जो कह रहे हैं कि भाई इतनी जगह हैं जहां पर अब जो है वो कंट्रोवर्सी खड़ी हो जाएगी और कोर्ट ने ये कह दिया और 91 का एक्ट जो आया उसका तो मोटिव ही खत्म हो गया। एक तो वो एक्ट लाया ही गड़बड़ गया था, ठीक है, वो एक धर्म को दबाने के लिए लाया गया था, तो उस एक्ट की वजह से एक धर्म अगर ऑप्रेस्ड फील करता है और वो भी 100 करोड़ से ज्यादा लोग ऑप्रेस्ड फील करते हैं, तो उस पर तो पहले चर्चा होनी चाहिए। खैर चलिए, अभी है तो है। मैं ये कह रहा हूं, मान लीजिए कि एक, एक कोई शहर हो, एक कोई गांव हो, एक कोई मोहल्ला हो जहां एक बड़ी भीड़ आए और वो सारे घर लूट ले, कब्जा कर ले, ठीक है, और उसके बाद कोई एक सरकार नियम ले आए कि भाई अब इतने केसेस कौन सुनेगा, सबके घर में घुस घुस के बैठ गए हैं, तो एक काम करो, जो जहां घुस के बैठ गया वो उसी का हो गया, अब इस पर सुनवाई नहीं होगी। और जिसका घर लूट लिया गया वो कहे कि बॉस मुझे कम से कम सुन तो लो, मेरे पास तो सबूत है, कागज है, और आप कहें कि नहीं सुनेंगे ही नहीं, अब लुटा गया तो लुटा गया, अब ये यही रहेगा, वरना इतने केस खुल जाएंगे। क्या ये उस आदमी के साथ जिसका घर लूटा गया है उसके साथ न्याय है? और अगर जो लोग कब्जा करके बैठे हैं उनके साथ ये होता तो उनको स्वीकार होता?
सुशांत जी, कई बार मैंने इस मुद्दे पे कहा था कि बहुत सीधा सा रास्ता है gyanvapi और काशी मथुरा और जितने भी इस तरह के क्लेम्स हैं उनको हल करने का, और वो है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, क्योंकि government of India pro Hindu है और uh, संस्कृति की भी बात करते हैं आए दिन उनके स्पोक्स पर्सन, मैं ये कोई नेगेटिव टर्म्स में नहीं बोल रहा हूं, तो अच्छा ये रहेगा कि 1991 प्लेसेस ऑफ Worship Act को रिपील कर दिया जाए, अमेंड कर दिया जाए और आराम से सारी चीजों के फिर रास्ते खोल दिए जाएं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आप कह रहे हैं कि भाई एक, एक कोई गांव में लोग घुस जाएं और कब्जा करके बैठ जाएं और लोग ये कहें कि भाई अब जहां है जैसा है, तो ये उस बात पे निर्भर करता है कि क्या जिस वक्त में गांव के अंदर लोग घुसे और दूसरों की जगह पे कब्जा किया, क्या उस वक्त में कोई संविधान था? क्या संविधान है? रूल ऑफ लॉ है? ह्यूमन राइट्स है? औरंगजेब एक आक्रांता था, हमारे हिस्टोरियंस इस चीज को एस्टेब्लिश कर चुके हैं, और कोई नहीं तो इरफान हबीब साहब कई चैनल्स पे एस्टेब्लिश कर चुके हैं। जितने भी औरंगजेब के फरमान हैं ये चीज साबित कर चुके हैं कि gyanvapi masjid एक कब्जा करी हुई चीज थी। सिर्फ अगर कोई अड़चन है तो 1991 प्लेसेस ऑफ Worship Act है, उसको रिपील कर दीजिए, अमेंड कर दीजिए।
अतीकुर रहमान साहब, देखिए ये बात, ये, ये बात आप पहले भी बोल चुके हैं कि हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं कि वहां मंदिर था, उसको तोड़ के मस्जिद बना, और आपने पहले भी मेरे शो में कहा है कि 91 का एक्ट बस इसके बीच में आता है, और अब आप कह रहे हैं कि उसको रिपील कर दीजिए।
और औरंगजेब कोई
ठीक है, मैं आपकी बात वही बनी हुई है, आपने उसको चेंज नहीं किया है, मैं इसकी, इसका स्वागत करता हूं। लेकिन मैं एक प्रश्न पूछता हूं, आपने कहा कि औरंगजेब आक्रांता था, जब उस वक्त लोग घुसे तो क्या यहाँ संविधान था? नहीं था बॉस, संविधान नहीं था। लेकिन आपके बाईं तरफ जो लगा है, रिजवान अहमद की बाईं तरफ जो लगा है और मेरी बाईं तरफ जो लगा है, वो दिल तो तब भी था, वो दिल तो आज भी है। और आप कहते हैं कि अगर हिंदू मुसलमान भाई हैं तो इस दिल में क्या ये दर्द नहीं उठता कि जैसे आपके लिए मक्का मदीना बहुत पवित्र है, वैसे ही हिंदू के लिए अगर ये काशी बहुत पवित्र है तो उसके दिल का मान रखते हुए हम खुद आकर कहें कि तुम ले लो, औरंगजेब जो है वो बेकार का बाहर का आदमी, उसके चक्कर में हम क्यों तुम हम और तुम क्यों लड़ें? क्या ये दिल नहीं कहता कि मथुरा में कृष्ण के सबूत हैं, वहाँ पर तुम मंदिर जो है वो बनाओ, बढ़िया और भव्य मंदिर बनाओ, वहाँ ईदगाह मस्जिद नहीं होनी चाहिए और तुम इसको रखो। ये दिल नहीं कहेगा, हर चीज संविधान से होगा और जहाँ बात होगी कुछ और की तो दिल आ जाएगा, भाईचारा आ जाएगा, गंगा जमुनी तहजीब आ जाएगी।
जी सुशांत जी, बहुत अच्छा आपका सवाल है, बड़ी अच्छी आपने बात सामने रखी है और इसीलिए मैंने अपने पहले वक्तव्य में कहा था कि अदालत ना जाते हुए, क्योंकि हमारी इलेक्टेड गवर्नमेंट्स हैं, डेमोक्रेसी के अंदर पार्लियामेंट सुप्रीम हमारा टेंपल है डेमोक्रेसी का, इसके अंदर अगर पॉलिटिकल पार्टीज चाहें तो ये तमाम मुद्दों के ऊपर बहस करके इनको सुलझाया जा सकता है, पार्लियामेंट्री कमिटीज बनाई जा सकती हैं, दोनों सब समुदायों को मिलाकर बल्कि ये काम किया जा सकता है।
पर अतीकुर भाई, अतीकुर रहमान साहब, मैं ये कह रहा हूँ ये पॉलिटिकल पार्टीज क्यों करें, मुसलमान खुद क्यों नहीं कर सकता, इंतजामिया कमेटी खुद क्यों नहीं कर सकती, ये ओवैसी बैठ के खुद क्यों नहीं बोल सकते?
नहीं, मैं नहीं समझता हूं कि ये सिर्फ इंडिविजुअल कुछ ऑर्गेनाइजेशंस या जो, क्योंकि मैंने कहा देखिए डेमोक्रेसी में गवर्नमेंट्स को हम इलेक्ट इसलिए करते हैं सुशांत जी कि गवर्नमेंट्स पब्लिक ओपिनियन के सहारा लेकर उसके ऊपर उसके ऊपर चर्चा करें पार्लियामेंट में, लेजिस्लेचर्स के अंदर, और कानून बने, एक तरह का एक ऐसा माहौल तैयार हो और बाय लॉ उन चीजों को एस्टेब्लिश किया जाए।
एक मिनट रहमान, एक मिनट।